दोस्तों, आप मेरे पीछे की साइड में देख रहे हैं ना, ये कॉटेज बहुत ही शानदार लग्जरी कॉटेज है, जिसको अंदर से पाइन वुड से डिजाइन किया गया है। बहुत ही शानदार। अंदर से मैं अभी आपको दिखाऊंगा, मगर दोस्तों जिस जगह पर मैं अभी खड़ा हूँ ये मुक्तेश्वर से थोड़ा सा आसपास में जगह पड़ती है धानाचूली। प्रॉपर स्नोफॉल एरिया है। अभी लगभग सुबह के नौ बजे हैं और टेम्परेचर मान के चलिए चार से पाँच डिग्री होगा। और दिसंबर का महीना है, आज पंद्रह तारीख है, दिसंबर पंद्रह, और लोकेशन बहुत ही गजब है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस कॉटेज को रिव्यू करने वाला हूं और लोकेशन बहुत ही शानदार है, सारी जानकारी मैं आपको दूंगा। दोस्तों ये जो कॉटेज है ये हमारी टीम ने बनाया है। अगर आप ऐसा कॉटेज बनवाना चाहते हैं और लैंड लेना चाहते हैं Uttarakhand में, चाहे कुमाऊं जोन हो चाहे गढ़वाल जोन हो, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो देख रहे हैं आप desi property यूट्यूब चैनल पर, मेरा नाम है सचिन कुमार। तो चलिए देखते हैं इस कॉटेज को। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, जगह है धानाचूली, कुमाऊं जोन में पड़ता है, नैनीताल से मान के चलिए एक घंटे की दूरी पर है। तो चलिए इस कॉटेज के पास चलते हैं और यहाँ से व्यू देखिए कितना शानदार दिखता है। एक बार व्यू दिखा दीजिए। तो ये पूरी वैली है और सामने हिमालय दिख रहा है, बिल्कुल क्लियर हिमालय है। और आसपास में आपको लैंड भी मिल जाएगी अगर आप लैंड खरीदना चाहते हैं। अगर आप ऐसा कॉटेज बनवाना चाहते हैं तो ये दो नाली में कॉटेज बना हुआ है, थ्री बी एच के कॉटेज है, अंदर से पूरा लग्जरी कॉटेज है। तो चलिए पास से देखते हैं इस कॉटेज को। तो ये इसका फर्स्ट एंट्रेंस है, यहाँ पर आपको ये आयरन का गेट मिल जाता है और काफ़ी ओपन एरिया यहाँ पर छोड़ा गया है। और यहाँ से भी व्यू देखिए, काफ़ी शानदार व्यू यहाँ से दिखता है। तो चलिए एक बार कॉटेज को अंदर से देखते हैं। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया प्रॉपर स्नोफॉल एरिया है, तो इसकी जो छत है वो इस प्रकार की बनाई गई है टेपर में कि बर्फ ना रुके। तो जैसे ही हम सेकंड एंट्रेंस से एंट्री करते हैं, ये हमारा डाइनिंग एरिया और ड्राइंग एरिया, साथ में सामने किचन है। दोस्तों ये देखिए कितना शानदार लग्जरी कॉटेज है। ऊपर की साइड में पूरा पाइन वुड से बनाया गया है।
बहुत ही अच्छे से इसको डिजाइन किया गया है। नीचे की साइड में एक रूम है और ऊपर की साइड में दो रूम है। तो ये है इसका मॉड्यूलर किचन। ये देखिए, ये मॉड्यूलर किचन है। इधर की साइड में वेंटिलेशन के लिए विंडो दी गई है। तो ये इसका ग्राउंड फ्लोर में फर्स्ट Bedroom है और Bedroom में जो हमारी अलमी, अलमीरा वगैरह हैं, ये पूरी पाइन वुड से बनाई गई हैं, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। इधर की साइड में वॉशरूम है। ये देखिए, ये वॉशरूम में काफ़ी स्पेशियस है। यहाँ पर वॉशिंग मशीन भी रखी हुई है, साथ में ये toilet seat, western toilet seat दी गई है। रूम देखिए कितना शानदार, कितना लग्जरी रूम है। यहाँ पर बेड भी पाइन वुड का बनाया गया है और ये फ्लोर में, ग्राउंड फ्लोर में यहाँ पर वुडन फ्लोर दिया गया है पूरे में, वो भी पाइन वुड का। चलिए एक बार ऊपर की साइड में चलते हैं। यहाँ से एक बार ये डाइनिंग एरिया, ड्राइंग एरिया दिखा दीजिए, कितना शानदार, कितना स्पेशियस, कितने अच्छे से डिजाइन किया हुआ है। और जो उसकी छत है वो भी बहुत अच्छे से बनाई गई है, पूरे में पाइन वुड का यूज किया गया है। चलो स्टेयर केस से होते हुए ऊपर की साइड में चलते हैं। तो ये देखिए, स्टेयर केस पे भी यहाँ पर पाइन वुड वर्क देखने को मिलता है। पूरे में पाइन वुड का यूज किया गया है, जो देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। और यहाँ पे एक बहुत अच्छी सी खुशबू आती है पाइन वुड की। ये देखिए, हम अभी पहुंच चुके हैं फर्स्ट फ्लोर पर और यहाँ पर जब फर्स्ट फ्लोर पर आप पहुंचेंगे तो यहाँ देखिए कितने अच्छे से पाइन वुड का यूज किया गया है। इधर की साइड में ये Bedroom है, ये देखिए, और यहाँ पर ही नीचे की साइड में गद्दे लगाए गए हैं, तो काफी अच्छा यहाँ पर फील आता है। इधर की साइड में देखिए, जो सनलाइट है सीधे आपके रूम में एंटर करती है। चलिए पर्दे को बंद कर देते हैं। ऊपर भी यहाँ पर पाइन वुड का यूज किया गया है रूफ में। दूसरा रूम देख लेते हैं। ये देखिए कितना शानदार स्पेशियस ये Bedroom है। ये देखिए कितना स्पेशियस Bedroom है, काफी यहाँ पर अच्छे इसको डिजाइन किया गया है। यहाँ से आप himalaya view का आनंद ले सकते हैं और himalaya view यहाँ से भी बिल्कुल क्लियर दिखता है। सामने himalaya view बिल्कुल क्लियर दिखता है। ये देखिए कितना स्पेशियस यहाँ पर वॉशरूम है। वॉशरूम में वेस्टर्न सीट लगाई गई है और बहुत ही ज्यादा स्पेशियस है। ये समझ लीजिए कि इतने में आप एक किचन बना सकते हैं। तो काफी अच्छे से इसको डिजाइन किया गया है। ये एक छोटा सा स्टोर रूम यहाँ पर दिया गया है। तो आप देख के समझ गए होंगे कि कितना अच्छा, कितना लग्जरी कॉटेज है। और दोस्तों नाइट में हमने यहीं पर स्टे किया था, आ, बड़ा मज़ा आया। और रात में जो टेम्परेचर है बहुत ही डाउन हो जाता है, मान के चलिए एक या दो डिग्री टेम्परेचर इस टाइम है दिसंबर में। और बर्फ़ पड़ने में केवल मान के चलिए पंद्रह से बीस दिन के अंदर यहाँ पर प्रॉपर स्नोफॉल होने वाला है। सारी पहाड़ियाँ जो है बर्फ़ से ढक जाएंगी। दोस्तों अगर आप इस प्रकार की कोई भी property खरीदना चाहते हैं या फिर ऐसा कॉटेज आप बनवाना चाहते हैं Uttarakhand में कहीं भी, चाहे वो कुमाऊं जोन हो, गढ़वाल जोन हो, वैसे ये जो कॉटेज है ये कुमाऊं जोन में नैनीताल से मात्र एक सवा घंटे की दूरी पर है। जगह पड़ती है धानाचूली, मुक्तेश्वर के आसपास। प्रॉपर स्नोफॉल एरिया है, काफ़ी हाइट पर है और हिमालय यहाँ से बिल्कुल साफ दिखता है। तो इस प्रकार की property अगर आप चाहते हैं, चाहे ज़मीन हो, कॉटेज बनवाना हो या फिर बना बनाया कॉटेज खरीदना चाहते हैं, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ये कॉटेज हमारी टीम ने ही बनवाया था और काफ़ी शानदार, काफ़ी लग्जरी कॉटेज है। दोस्तों, इस प्रकार की और भी property की वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए desi property यूट्यूब चैनल पर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। फिर से मिलूंगा इसी प्रकार से नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए सबको धन्यवाद। सामने वाला व्यू दिखाइए।